Hello friends, welcome to high study. एक नई वीडियो में एक नई रिक्रूटमेंट के साथ आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आईआईटी कानपुर के द्वारा निकाली गई एक रिक्रूटमेंट के बारे में। ये रिक्रूटमेंट किस पोस्ट के लिए निकाली गई है? जूनियर असिस्टेंट, जिसको हिंदी में बोलते हैं कनिष्ठ सहायक के पद के लिए ये भर्ती आईआईटी कानपुर के द्वारा निकाली गई है। बात कर लेते हैं इसमें पदों की संख्या कितनी है। 119 पोस्ट है। कैटेगरी वाइज कितनी पोस्ट है आप लोग अपनी कैटेगरी के अनुसार चेक कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा पोस्ट इसमें अनरिजर्व कैटेगरी की है, 51 पोस्ट है। उसके बाद ये जो जॉब है किस लेवल के अंडर में आती है? लेवल 3 की जॉब है, मीन्स जो ग्रुप डी की जॉब होती है वो लेवल 2 की होती है, तो लेवल 2 से ऊपर की जॉब है ये। उसके बाद इसमें जो एज लिमिट रहेगी वो क्या रहेगी वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोगों की एज 21 से 30 के बीच होनी चाहिए और ये एज कब तक काउंट की जाएगी? 9 नवंबर 2022, मीन्स 9 नवंबर 2022 तक आप लोगों की एज 21 से 30 के बीच होनी चाहिए, तभी आप लोग ये फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं इसका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो क्या है। सबसे पहले आप लोगों की जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो क्या है, तो आप लोगों के पास bachelor degree with knowledge of computer application, means आप लोगों के पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए। आप लोगों ने कोई सी भी डिग्री कर रखी हो, बीएससी कर रखी हो, बीकॉम कर रखी हो, बीए कर रखी हो, ये मैटर नहीं करेगा, कोई भी डिग्री होनी चाहिए विद नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, यानी आप लोगों को कंप्यूटर की नॉलेज भी होनी चाहिए, तभी आप लोग ये फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद इन लोगों ने डिजायरेबल लिख रखा है। डिजायरेबल का मीन्स होता है कि आप लोगों के पास हो तो भी ठीक है, नहीं हो तो भी ठीक है। अगर आप लोगों के पास है तो आप लोगों को ये लोग प्रेफरेंस देंगे। डिजायरेबल में लिख रखा है इन्होंने bachelor degree with minimum 50% marks, means आप लोगों की बैचलर डिग्री में 50% मार्क्स होने चाहिए, लेकिन ये कंपलसरी नहीं है, ये डिजायरेबल है। उसके बाद 2 ईयर का एक्सपीरियंस, रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए in handling of establishment matters वगैरह, आर एन डी में आप लोगों के पास कुछ एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, लेकिन ये डिजायरेबल है। एक बार फिर से बता देता हूँ, डिजायरेबल है, कंपलसरी नहीं है। जो आप लोगों के पास सिंपल ग्रेजुएशन होनी चाहिए, कोई परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं होना चाहिए और किसी भी फील्ड में आप लोगों ने ग्रेजुएशन कर रखी हो तो आप लोग ये फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं इसका फॉर्म आप लोग कब तक भर सकते हैं। तो 5 बजे यानी कि 9 नवंबर 2022 तक शाम को 5 बजे तक आप लोग ये फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं। ये फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। फॉर्म भरने का लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दे रहा हूँ, वहाँ से जा करके आप लोग ये फॉर्म भर लीजिए अभी, क्योंकि एंड में जा करके साइट बिजी हो जाती है। तो मेरी आप लोगों से गुजारिश रहेगी कि आप लोग ये फॉर्म जल्द से जल्द भर दीजिए। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं इसकी जो एप्लीकेशन फीस रहेगी वो कितनी रहेगी। The applicant belonging to OBC, EWS, general shall be required to pay application fees of 700 रुपये। जो जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट है उन लोगों की जो फीस रहेगी 700 रुपये पे करनी पड़ेगी ऑनलाइन माध्यम से। उसके बाद SC, ST and PWD and female candidates, means जो लड़कियां हैं फीमेल कैंडिडेट्स उनकी कोई भी फीस नहीं लगेगी, with SC ST candidate की भी कोई भी फीस नहीं लगेगी। उसके बाद इन लोगों ने एक मेंशन और कर रखा था फी वंस पेड, अगर आप लोगों ने एक बार फीस को पे कर दिया है तो वो किसी भी हाल में रिफंडेड नहीं होगी। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं उसके बाद इन लोगों ने कुछ खास बताया नहीं है। उसके बाद इसमें सिर्फ और सिर्फ इन लोगों ने यही इन्फॉर्मेशन दी है, इसका सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, एग्जाम तिथि क्या रहेगी, उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को जल्द ही एक वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आप लोग जिन भी लोगों के पास ग्रेजुएशन की डिग्री है तो वो ये लोग फॉर्म भर लीजिए। अगर आप लोगों को फॉर्म भरते समय कोई भी डाउट आता है तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ लेना, उसका जवाब मैं आप लोगों को कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जैसे ही आईआईटी कानपुर की ओर से कोई भी न्यूज़ निकल कर आएगी उसकी जानकारी आप लोगों को मेरे द्वारा सबसे पहले दे दी जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.